नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsChakra, मैं Abhisar Sharma. Congress के तीन बार सांसद रहे DheerajSahu के अलग अलग ठिकानों से एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, तीन सौ करोड़ रुपए बरामद होते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये तस्वीरें हैरत में डाल देने वाली हैं। इतने बड़े पैमाने पर रेड होती है अलग अलग राज्यों में और वहां से 300 करोड़ रुपए मिलते हैं। इस वक्त भारतीय जनता पार्टी Congress पर निशाना साध रही है और सोशल मीडिया में Congress को corruption की दुकान बताया जा रहा है। मेरा सीधा सवाल, इस वक्त इनकम टैक्स ने इस पूरे मुद्दे पर कोई बयान नहीं दिया है। क्या यह काली कमाई है? क्या यह corruption की कमाई है? अभी इसकी जांच होनी बाकी है। मगर जाहिर सी बात है, अगर अलग अलग ठिकानों में इतने करोड़ रुपए रखे गए हैं तो सवाल उठना लाजमी है। और आपको याद होगा कि मैंने अपने एक मंच पर बाकायदा इसको लेकर कार्यक्रम भी किया है।
वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुंच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। NewsChakra, खबर की गहराइयों को टटोलता।
मगर आज सवाल बहुत बड़ा है। DheerajSahu के अलग अलग ठिकानों में 300 करोड़ रुपए बरामद होते हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi उस पर बयान देते हैं, देश के गृह मंत्री AmitShah उस पर बयान देते हैं। बड़ा सवाल यह, corruption पर दोहरे मापदंड क्यों? केंद्रीय मंत्री NarendraTomar के बेटे एक वीडियो में कथित तौर पर 500 करोड़ रुपए की बात कर रहे होते हैं। प्रधानमंत्री AmitShah किसी का अब तक कोई बयान नहीं आया। NarendraTomar से जवाब तलब भी नहीं किया गया। आखिर क्यों? सबसे बड़ी बात, जिस भी नेता पर भ्रष्टाचार को लेकर आरोप होता है, वो जैसे ही भाजपा में शामिल होता है, उस गंगा में डुबकी लगाकर corruption के तमाम दाग धुल जाते हैं। याद कीजिए, DevendraFadnavis ने AjitPawar के बारे में क्या कहा था कि हम सत्ता में आ गए तो अजीत दादा AjitPawar corruption के मामले में चक्की पीसिंग एंड पीसिंग एंड पीसिंग। आज DevendraFadnavis को उन्हीं की पार्टी आला कमान ने एक हल्का सा तमाचा मारा है, क्योंकि वो भी डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर और AjitPawar भी डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं। नारायण राणे पर corruption के बहुत आरोप थे, मगर उन्होंने जैसे ही भाजपा का साथ दिया, कोई जांच नहीं हो रही है। याद कीजिए, हेमंत बिस्व शर्मा पर corruption को लेकर गंभीर आरोप थे, लगातार भाजपा उन पर हमला करती थी। वो भाजपा में शामिल हुए, आज देखिए चीफ मिनिस्टर बने हुए असम के। मुकुल रॉय, वो जैसे ही भाजपा में शामिल होते हैं, तमाम भ्रष्टाचार के आरोप जो हैं उड़नछू हो जाते हैं। सुवेंदु अधिकारी, उनका भी यही हाल।
अभी हाल ही में एनसीपी के एक नेता नवाब मलिक जेल में थे। अब वो जेल से बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं, तो उन्होंने संदेशा भिजवाया AjitPawar को कि भाई मैं तो एनसीपी का नेता हूं, मैं तो आप ही की पार्टी का हूं। DevendraFadnavis ने बाकायदा AjitPawar को लेटर लिखा कि नवाब मलिक के पार्टी में शामिल होने के मैं खिलाफ हूं, सरकार में शामिल होने को लेकर मैं खिलाफ हूं। तो मेरा सवाल DevendraFadnavis से, आप तो AjitPawar को चक्की पीसिंग एंड पीसिंग एंड पीसिंग की बात कर रहे थे, तो वहां पर जब आपको आपत्ति नहीं है तो नवाब मलिक को लेकर क्या आपत्ति है? क्या नवाब मलिक को लेकर इसलिए आपत्ति है कि उनका नाम नवाब मलिक है? <laughs> हकीकत क्या है दोस्तों, मैं आपको बतलाना चाहता हूं। corruption को लेकर भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से एक्सपोज्ड है। DheerajSahu के मामले में मुद्दे उठाए जाने चाहिए। Congress भी कटघरे में, और आगे मैं आपको जाके बतलाऊंगा क्यों। मगर बड़ा सवाल यह कि कर्नाटक में भाजपा के नेता के बेटे के घर में करोड़ों रुपए मिलते हैं, उसकी आज तक जांच नहीं करवाई गई है। जितने भी उद्योगपति भाजपा से करीबी हैं, उनके उद्योग करने के, बिजनेस करने के तरीकों पे ढेरों सवाल उठते हैं, आज तक जांच नहीं कराई गई है। उनके बारे में विदेशी अखबारों में खबरें छपती हैं, जांच नहीं कराई जाती। मगर एक विदेशी अखबार में आधी अधूरी खबर छप जाती है तो आप लोगों को जेल में डाल देते हैं यूएपीए के आरोप में। ये तो दोहरे मापदंड हुए ना। तो ऐसे में जब प्रधानमंत्री कहते हैं कि मैं corruption के खिलाफ गारंटी हूं, तो उस बात पर विश्वास नहीं किया जा सकता। क्योंकि जब प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, तो आपकी इस बात पर विश्वास नहीं किया जा सकता। क्योंकि अब आपकी गोद में AjitPawar हैं, नारायण राणे हैं, हम्म, हेमंत बिस्व शर्मा हैं, NarendraTomar के बेटे के स्टिंग ऑपरेशन के बारे में आप जांच भी नहीं करवाते हैं। दोस्तों, मैं बात करना चाहूंगा DheerajSahu को लेकर। जाहिर सी बात है, आप देख सकते हैं बरामदगी को लेकर जो तस्वीर है, DheerajSahu के अलग अलग ठिकानों से करीब 300 करोड़ रुपए बरामद हो चुके हैं। और जैसे ये सामने उभर कर आता है, प्रधानमंत्री Narendra Modi शुक्रवार को ही इस मुद्दे पर ट्वीट कर देते हैं और भाजपा रुक नहीं रही है। भाजपा ने Twitter पर या एक्स पर इस वक्त एक अभियान चलाया हुआ है। Congress पर निशाना साधते हुए कहा गया है कि Congress corruption की दुकान है। देश के गृह मंत्री AmitShah बाकायदा एएनआई को इंटरव्यू देते हैं और इस इंटरव्यू में क्या कहते हैं, मुझे बहुत हैरत है, आजाद भारत के बाद किसी भी सांसद के घर से इतना कैश नहीं मिला है। करोड़ों रुपए मिले हैं मगर इंडिया गठबंधन खामोश है। Congress की खामोशी को मैं समझ सकता हूं क्योंकि भ्रष्टाचार उनके सोच में है, उनकी प्रवृत्ति में है, उनकी प्रकृति में है। मगर जनता दल यूनाइटेड, आरजेडी, डीएमके और समाजवादी पार्टी सब खामोश बैठे हैं।
अब मैं समझ गया कि ये लोग प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ यह कैंपेन क्यों चलाते हैं कि एजेंसीज का दुरुपयोग हो रहा है। यह कैंपेन, यह अभियान इसलिए चलाया गया था क्योंकि उनके मन में डर था कि भ्रष्टाचार को लेकर तमाम जो सीक्रेट्स हैं, गुप्त बातें हैं, वो सामने उभर कर आ जाएंगे। मैं फिर AmitShah जी से सवाल पूछना चाहता हूं, याद कीजिए AjitPawar के बारे में आपने खुद क्या कहा था। एनसीपी को आपने नेचुरली करप्ट पार्टी कहा था। यह शब्द किसके थे अमित जी? मगर आज पूरी की पूरी एनसीपी जो है वो महाराष्ट्र सरकार को तोड़कर आपकी गोद में है। AjitPawar डिप्टी चीफ मिनिस्टर है। प्रफुल्ल पटेल और उनके इकोनॉमिक रिसोर्सेज को लेकर क्या जांच कराने की आप हिम्मत करेंगे? बताइए। प्रफुल्ल पटेल की वो कौन सी कमजोर नब्ज आपके हाथ में थी? आखिर भारतीय जनता पार्टी की गोद में बैठकर आखिर वो कौन से गंगा का चरणामृत उन्होंने पी लिया जिसके चलते अब प्रफुल्ल पटेल की जांच नहीं होगी? क्या वजह है अमित जी? ऐसे में क्या आपको corruption पर बात करने का अधिकार है? दोस्तों, अब Congress खुलकर DheerajSahu के पक्ष में आ रही है। मणिकम टैगोर जो कि पार्टी के नेता हैं, उनका बयान आपकी स्क्रीन पर, वो ये कह रहे हैं कि DheerajSahu 40 सालों से व्यवसायी हैं, इस मुद्दे की जांच हो जानी चाहिए, मगर 500 करोड़ के मामले में NarendraTomar के जो बेटे फंसते हुए दिखाई दे रहे थे, उसकी जांच क्यों नहीं हो रही है? झारखंड सरकार में एक मंत्री हैं, उनका भी बयान आया है, इस पर आप गौर कीजिएगा। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री हैं बन्ना गुप्ता। बन्ना गुप्ता यहां कह रहे हैं कि DheerajSahu और उनके जो पिता हैं वो पारिवारिक लोग हैं, उनका एक बड़े व्यवसायी घराने से नाता है, एक बड़ा परिवार है, वो अपना जो धंधा है, अपना बिजनेस कई सालों से कर रहे हैं, 100 सालों से कर रहे हैं। ये पैसा कहां से आ रहा है? इस मुद्दे को लेकर इनकम टैक्स को अपना बयान देना चाहिए, इनकम टैक्स विभाग को। यह कोई रिश्वत का पैसा नहीं है, जांच की जा रही है और जांच के बाद सब कुछ साफ हो जाएगा। यह उनका पर्सनल बिजनेस है, यह इनका निजी व्यापार है, इसका पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। अभी 2, 3, 4, 5 दिनों के बाद Congress और उससे जुड़े नेता जो हैं वो लोग ये कह रहे हैं कि DheerajSahu का ये बिजनेस है, वो बिजनेस है, ये रिश्वत का पैसा नहीं है। मणिकम टैगोर का बयान आप देख चुके हैं। मगर फिर JairamRamesh का यह बयान क्यों आ गया था? JairamRamesh ने क्या कहा था? मानो उन्होंने पल्ला झाड़ लिया था DheerajSahu से। मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं कि JairamRamesh ने दरअसल कहा क्या था। आपके स्क्रीन पर दोस्तों, सांसद DheerajSahu के बिजनेस से भारतीय राष्ट्रीय Congress का कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ वही बता सकते हैं। और उन्हें स्पष्ट करना भी चाहिए कि कैसे आयकर अधिकारियों द्वारा कथित तौर पर उनके ठिकानों से इतनी बड़ी मात्रा में कैश बरामद किया जा रहा है।
अगर आप इस बयान पर गौर करें तो मानो DheerajSahu से पल्ला झाड़ लिया गया था। बड़ा सवाल यह, अगर Congress से मानती है कि ये जो पैसे बरामद हो रहे हैं इसमें कोई गड़बड़ झाला नहीं है, तो इतने विरोधाभासी बयान क्यों सामने उभर कर आ रहे हैं? corruption को लेकर भाजपा के दोहरे मापदंड हैं, इनकार नहीं किया जा सकता, मगर Congress जो है उसे भी स्पष्ट करना पड़ेगा कि DheerajSahu के घर से 300 करोड़ रुपए कैसे बरामद हो रहे हैं। Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा के दौरान आप DheerajSahu को यहां देख सकते हैं। इस तस्वीर को लेकर भी भाजपा लगातार हमला बोल रही है। तो स्वाभाविक सी बात है, यह पूरा ऐसा घटनाक्रम है जो Congress के लिए मुश्किलात पैदा कर रहा है। मगर यह यह भी साबित कर रहा है कि चाहे भ्रष्टाचार हो चाहे अन्य मुद्दे हों, भाजपा के दोहरे मापदंड हैं। यानी कि बगैर जांच किए MahuaMoitra को सवाल के बदले कैश मामले में संसद से बाहर कर दिया जाता है, निष्कासित कर दिया जाता है। मगर दूसरी तरफ RameshBidhuri, यह व्यक्ति जिस तरह की शब्दावली का इस्तेमाल दानिश अली के लिए करता है, जो एक और सांसद हैं, वो शर्मनाक है, निहायत ही बदतमीज अंदाज से। RameshBidhuri उसके लिए शायद माफी मांग चुके हैं, मगर क्या उस मामले को लेकर लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कोई कार्रवाई की थी? जितनी मुस्तैदी आपने MahuaMoitra को लेकर दिखाई थी, क्या उतनी मुस्तैदी RameshBidhuri को लेकर आपने दिखाई थी? तो ये दोहरे मापदंड हर तरफ दिखाई देते हैं। जो बिजनेस हाउसेस विपक्ष से जुड़े हुए हैं उन्हें लगातार परेशान किया जाता है। उत्तर प्रदेश के चुनावों के दौरान या उससे पहले मुझे याद है, एक बिजनेस हाउस के घर पर रेड मारी गई थी, करोड़ों रुपए बरामद हुआ। बाद में पता चला कि भैया वो बिजनेस हाउस जो है वो भाजपा के करीबी था और उस मुद्दे पर भाजपा भी चुप हो गई, जांच एजेंसीज भी चुप हो गई। मगर अगर गलती से आपका नाता Congress से है तो आपकी ऐसी तैसी कर दी जाएगी। सीसीडी कैफे कॉफी डे के मालिक को इतना परेशान किया गया, इतना परेशान किया गया कि उस व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली और उसका दोष सिर्फ इतना था कि वो डीके शिवकुमार, Congress के नेता, यह है डीके शिवकुमार, उनसे उनका नाता था। ये दोहरे मापदंड क्यों? और मीडिया आपको कभी नहीं बताएगा, गोदी मीडिया आपको कभी नहीं बताएगा भाई, इसलिए तो गोदी मीडिया है ना। DheerajSahu को लेकर जांच होनी चाहिए। तमाम डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर काम करने वाले पत्रकारों में सबसे पहले मैंने DheerajSahu वाला मुद्दा आपके सामने रखा था। तो जाहिर सी बात है, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाना चाहिए। करोड़ों रुपए अगर आपके घर से बरामद हो रहे हैं तो जाहिर सी बात है उस पर सवाल उठेंगे। Congress इससे पल्ला नहीं झाड़ सकती।
मगर Congress का दोष यह है कि वो इस मुद्दे पर लगातार विरोधाभासी दोहरे संकेत दे रही है। और भाजपा की दिक्कत यह है, दिक्कत क्या है, यह अपने आप में शर्मनाक है कि भाजपा corruption पर दोहरे मापदंड अपनाता है, जिसकी लगातार आलोचना होनी चाहिए और इसे एक्सपोज भी किया जाना चाहिए। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।